तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस हम लोग अपनी बातों को एक बैड न्यूज़ से, एंड ये बैड न्यूज़ है Dijak को लेके। Dijak जिनको डोमिनिक डाइजैकोविक के नाम से उनके करियर के स्टार्ट में जाना जाता था, अभी उनको Dijak के नाम से जाना जाता है, WWE टैलेंट के नाम से जाना जाता है। लेकिन कल के बाद वो WWE सुपरस्टार नहीं रहेंगे because वो बनने वाले हैं फ्री एजेंट। क्यों, इसके पीछे का क्या रीजन है, यह सब आपको Dijak खुद बताएंगे। इन्होंने ट्विटर पर यह पोस्ट डाली, क्या लिखते हैं यहाँ पे ध्यान से सुनो और समझो। कहते हैं here is the truth, WWE never negotiated with me. We attempted to negotiate and they stonewalled us. They never made me a single offer. Then they informed me they would not renew my contract at the 11th hour. 2 months ago, I was in one of the best matches in NXT history and a top match of WrestleMania weekend. On that day, a top executive in WWE told me I was crushing it. I was slated to feud for the NXT title, but I got called up to Raw instead. I consistently outperformed everyone's expectations, especially throughout 2023 and early 2024. I never complained about anything or was difficult to work with. I tirelessly pitched ideas to anyone who would listen. As recently as the day before I was notified, I never once missed a booking and I was injured one time in 7 years for 3 months. I am thankful, disappointed, but also excited. This has lit a fire under me to relentlessly prove myself to the world. All I ever wanted was a fair shot, and now I have the opportunity to go out and take it. That's enough talk. Now it's time to do or die check. My last day under WWE contract is June 28, 2024. तो भाई ये मैंने आपको पूरा पढ़ के इसलिए बताया ताकि आप इनके शब्दों के अंदर इस चीज़ को महसूस कर पाओ। मैं स्क्रीनशॉट दिखाता तो आप इस चीज़ को पढ़ते नहीं, मैं अपने शब्दों में बताता तो आप उस तरीके से समझते नहीं। Dijak ने बताया ये सब इसीलिए क्योंकि वो प्रूव करना चाहते हैं कि उन्होंने कितना अपना बेस्ट देने की कोशिश करी है WWE के अंदर। इनकी बातों से पता चलता है कि ना ही ये हार्ड थे साथ में काम करने के लिए, यानी कि टफ टू वर्क भी नहीं थे, सबके साथ मिलजुल कर काम करते थे। इनकी बातों से ये भी पता चलता है कि इन्होंने कितना एफर्ट डाला है, एक भी बुकिंग नहीं मिस करी इन्होंने। 7 साल के करियर के अंदर सिर्फ 3 महीने के लिए गायब हुए थे, वो भी इंजरी की वजह से, अदरवाइज बिल्कुल रेगुलर थे, एक वर्क हॉर्स थे Dijak। कहते हैं कि मैं NXT title के लिए अभी चैलेंज भी करने वाला था, लेकिन ड्राफ्ट में मुझे मंडे नाइट रॉ पे बुला लिया गया, उसके बाद कुछ हुआ भी नहीं। And all of a sudden मुझे 11th our में बताया जाता है कि मैं WWE के साथ नहीं रहूँगा because मुझे डील ऑफर नहीं करी जाएगी। ये चीज़ इनके लिए काफ़ी शॉकिंग एंड हार्ट ब्रेकिंग है। साथ में अपनी इस ट्वीट के अंदर ये Tony Khan, AEW Impact Wrestling, इस सबको टैग वगैरह भी करते हैं, तो ये ऑलरेडी ओपन है बुकिंग्स वगैरह लेने के लिए because ये कल ही फ्री एजेंट बन जाएंगे। अगर आप ट्विटर पे इनको फॉलो करते हो तो आपको पता होगा कि Dijak ट्विटर पे कितना एक्टिव रहता है एंड ट्विटर पे इनका कितना अच्छा फैन सपोर्ट है। तो भाई अभी के हिसाब से काफ़ी सारे फैंस के लिए एक हार्ट ब्रेकिंग न्यूज़ है। टैलेंट तो इनके अंदर भाई फॉर श्योर है, उसमें तो कोई डाउट नहीं है। एंड WWE ने मेन रोस्टर पे इनको कभी एक प्रॉपर अपॉर्चुनिटी नहीं दी, ये भी साफ दिखता है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। कुछ लोग एंडेवर को ब्लेम कर रहे हैं इस चीज़ के लिए, कुछ लोग ट्रिपल एच को ब्लेम कर रहे हैं। आपको क्या लगता है क्या है यहाँ पे गलती, किसकी है गलती, कमेंट करके बता सकते हो। फिलहाल के हिसाब से Dijak अब फ्री एजेंट बनने वाले हैं अगले 24 घंटों के अंदर।
आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली अपडेट के बारे में जो कि Xavier Woods and Kofi Kingston को लेके। मुझे लगता है मैं पहली बार इनकी स्टोरी कवर कर रहा हूँ एंड अभी इनकी स्टोरी मैसिव होने वाली है, इसलिए मैं आपको कवर करके बता रहा हूँ। एक्चुअली हुआ क्या है, अभी मैंने रिसेंटली में देखा है कि जो Xavier Woods हैं एंड कोफी किंगस्टन है, WWE इनके ब्रेकअप को दिखाना चाह रही है कि हाँ ये चीज़ आपको आगे देखने को मिल सकती है। इसमें मेन हाथ किसका है तो वो है कैरियन क्रॉस का। कैरियन क्रॉस ने भाई फूट तो डाल दिए एंड हम देख रहे हैं इस चीज़ को कि Xavier Woods धीरे धीरे कोफी किंगस्टन से इरिटेट होते जा रहे हैं एंड प्रूफ भी हो रहा है सब कुछ सामने कि कैरियन क्रॉस की बातें तो सही है। अब ये बिल्कुल मिसअंडरस्टैंडिंग है, लेकिन क्योंकि कैरियन क्रॉस ये सब करवा रहे हैं तो Xavier Woods को लगेगा कि हाँ भाई ये कह तो सही रहा है। अब ऐसे में WWE के पास एक्चुअली में मैसिव प्लान्स हैं इन दोनों के लिए। अभी देखो बहुत मुश्किल है ये कहना कि बिगी कब वापस आएंगे, शायद वो कभी भी वापस ना आए, ये बिगी ने खुद से बात कह रखी है, शायद वो रिटायर भी हो चुके हैं। अब ऐसे में WWE को न्यू डे के साथ कुछ करना है तो अब इन दोनों के साथ ही करना है एंड लगता नहीं है कि ये दोनों एज ए टैग टीम कुछ बहुत मैसिव कर पा रहे हैं। बिगी एक मेन की फैक्टर थे न्यू डे के जरूर से, उनके बिना आप चीज़ें जो है ना सूखी सूखी लगती है। तो ऐसे में अब WWE को इनको आपस में भिड़ाना पड़ेगा एंड देख के लगता है कि ये चीज़ बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगी। मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि शायद समर स्लैम में इनका मैच हो सकता है या फिर अगर चाहे तो इससे आगे भी लेके जा सकते हैं, लेकिन जब भी कराएंगे ये feud एक मैच में तो नहीं सिमटने वाली है, दो तीन मैचेस तो लगेंगे ही लगेंगे। अभी के हिसाब से भाई इनको लेके WWE के पास है मैसिव प्लान्स एंड ये सब कुछ बिगी की वजह से हो रहा है because Biggie अब नहीं आ सकते हैं, तो अब इनको कब तक ढोके चलेंगे, कुछ ना कुछ इनके सिंगल्स करियर के लिए भी कुछ करना है, स्पेशली Xavier Woods के लिए। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली अपडेट के बारे में जो कि रिडल को लेके। तो रिडल ने एक मैसिव एंड शॉकिंग क्लेम करा है। क्लेम ऐसा है कि Randy Orton इनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि WWE के अंदर वापस आ जाओ, हमेशा पूछते रहते हैं कि तुम कब वापस आओगे, मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। ऐसा वो दिखाना चाहते हैं कि Randy Orton की जिंदगी नहीं चल रही इनके बिना। क्या कहते हैं भाई, तो मसल मैन मैलकम के साथ बात करते हुए former WWE star Matt Riddle says that his former RK Bro tag team partner Randy Orton is always asking him if he is going to make a return to the company in the future. Riddle said maybe one day to a return but is currently enjoying focusing on himself and his newly born baby. तो रिडल का क्लेम करना है कि Randy Orton उनसे आए दिन पूछते रहते हैं कि तुम क्या कंपनी के अंदर WWE के अंदर कभी वापस आओगे। रिडल कहते हैं मे बी वन डे, शायद आज ना कल कभी वापस आ जाऊं, लेकिन अभी के हिसाब से मैं अपनी पर्सनल लाइफ में बिजी हूं, ऐसा कुछ कहते हैं। अब आपको क्या लगता है भाई कि क्या Randy Orton सही में रिक्वेस्ट कर रहे होंगे रिडल को कि भाई WWE के अंदर आ जाओ? क्या आपको लगता है कि Randy Orton इतना कंसर्न है इस चीज़ को लेके? कॉमेंट करके बताना यस और नो करके। बाकी मुझे तो यार बिल्कुल नहीं लगता है Randy Orton के पास आखिरी में कुछ करने को बचेगा तो भी वो ये काम नहीं करेंगे मेरे अकॉर्डिंग तो। बाकी हाँ अभी रिडल का कुछ कह नहीं सकते भाई, ड्रग्स वगैरह भी कभी चढ़ जाती है। क्या सोचते हो आप इसके बारे में कॉमेंट करके बता सकते हो। फिलहाल ये ऐसा क्लेम करते हैं, अभी आपके थॉट्स लिख के बताना। आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि Bloodline Acknowledgement Ceremony को लेके। WWE के पास है Bloodline Acknowledgement Ceremony को लेके मैसिव प्लान्स एंड ये स्मैकडाउन होने वाला है मेडिसन स्क्वायर गार्डन से, जिसके अंदर अटेंडेंस होने वाली है 17,000 प्लस की, यानी पीएलई वाली अटेंडेंस है। साथ में यहाँ पे रूमर्स भी बहुत सारे हैं एंड अभी अपडेट का कहना है कि WWE एक्चुअली में Bloodline Acknowledgement Ceremony में कुछ मैसिव मूव ले सकती है।
आखिरी बार bloodline acknowledgement ceremony schedule करी गई थी जब रोमन रेंस चैंपियन थे, जब सेमी जेन ब्लड लाइन के अंदर थे, लेकिन बाद में उस सेगमेंट को कैंसिल करके रीनेम कर दिया गया trial of Sami Zayn and उस सेगमेंट को स्क्रैप कर दिया डब्ल्यू ने। उस टाइम बताया गया था कि उसके लिए काफी मैसिव प्लान्स थे एंड अभी बताया जा रहा है कि शायद डब्ल्यू ने उस टाइम जो नहीं करा वो इस टाइम करेंगे, इस स्मैकडाउन में करेंगे एंड होप्स है कि कोई मैसिव रिटर्न हो सकता है। सुबह मैंने आपको बताया कि जरूर न्यूज़ का कहना है कि शायद रॉक वापस आ सकते हैं। अब मैं इसको पॉइंट आउट करूंगा, मैं बता रहा हूं कि मुझे इस चीज़ पे बिलीव नहीं है because I think कि रॉक अभी बहुत बिजी है मूवी शूट करने में एंड अभी वो आके क्या करेंगे बिकॉज अभी रोमन भी नहीं आए हैं। तो ये मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ, लेकिन उनका वो कहना था कि रॉक आ सकते हैं। कई सारी होप्स है, रोमन रेंस के भी चांसेस हैं। आप ऐसा आप नहीं कह सकते कि रोमन रेंस के रिटर्न को डब्ल्यू डब्ल्यू पोस्टपोन करेगी बिकॉज उनके फादर की डेथ हो गई है। रोमन रेंस भाई अपने वर्क को अच्छे से निभा रहे हैं। इवन आपको मैंने सुबह बताया कि रोमन रेंस स्पॉट करेगा अपने फैंस के साथ में, जहां पे वो अपने फैंस की विशेष पूरे करने किसी हॉस्पिटल में गए थे। तो रोमन अपने काम पे पूरा ध्यान दे रहे हैं, डिस्ट्रैक्ट नहीं हो रहे हैं इन चीज़ों से। अब ऐसे में रोमन के भी रिटर्न को शायद डब्ल्यू डब्ल्यू डीले ना करे, यानी कि रोमन के भी चांसेस हैं अगर ACKNOWLEDGEMENT Ceremony है तो प्रोबेबली रोमन रेंस आ सकते हैं। रॉक के रूमर्स हैं, जिमी ऊसो के चांसेस हैं, यानी कि घुमा फिरा के ये जो सेगमेंट होने वाला है एक मैसिव सेगमेंट होने वाला है एंड आप लोग सरप्राइजेस एक्सपेक्ट कर सकते हो। लेकिन बस एक चीज़ है जो कि खटक रही है, वो ये है कि अभी तो जेकब फाटू आए हैं, लास्ट वीक हमें जेकब फाटू देखने को मिले, तो क्या डब्ल्यू डब्ल्यू इतनी जल्दी इनके आने के अगले ही हफ्ते किसी और का मैसिव रिटर्न करा देगी? ये थोड़ी सोचने वाली चीज़ है भाई, बिकॉज अगर ये चीज़ इतनी जल्दी होती है तो प्रोबेबली जेकब फाटू की हाइप कहीं ना कहीं ओवर शैडो हो जाएगी। तो अभी के हिसाब से मुझे ऐसा कुछ लगता है, लेकिन हाँ आप एक्सपेक्ट करो मैसिव चीज़ें फॉर श्योर bloodline acknowledgement ceremony से कुछ तो बड़ा होगा, just because Madison Square Garden से ये इवेंट होने वाला है। तो एंड अगर शो के एंड में होता है तब तो समझ जाओ भाई कि कुछ काफ़ी बवाल होगा। अभी के हिसाब से मैं आपको मैक्स टू मैक्स इतना बता सकता हूँ, रूमर्स के अकॉर्डिंग कोई कॉन्क्रीट अपडेट नहीं है, वो कुछ आएगी तो मैं आपको बताऊंगा। बाकी देखना है परसों स्मैकडाउन, परसों ज़्यादा आइडिया लग जाएगा हमें। फिलहाल इस वीडियो के लिए बस ये कुछ अपडेट्स थी। आई होप आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी डब्ल्यू डब्ल्यू की न्यूज़, रूमर, अपडेट सब कुछ टाइम टू टाइम जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।